अक्सर काफी लोग कमेंट करते हैं कि आप पाकिस्तानियों को जाहिल की बोलते हो जाहिल की बोलते हो और खास्तों से जो नए सब्सक्राइबर होते हैं वो इस पेशली इस टाइप के कमेंट करते हैं और मुझे ऐसा लगता है कि उन लोगों को या तो पाकिस्तान के बारे में नहीं पता होता है या पाकिस्तान के लोगों के बारे में नहीं पता है सबसे पहले तो यह जान लेते हैं कि यह पत्रगार साब पब्लिक के बीच में जो सवाल लेके गए वो सवाल आखिर है क्या टापिक यह है कि रिसेंटली इरान ने इंडिया को आफर की है कि जो नेचरल गैस है उस फील्ड में आप हमारे साथ काम करें और 30% शेर के साथ काम करें इसी वाले से आज पकिस्तान की अवाम से बात करूँगा कि आखिर क्या वज़ा है इरान इसलामिक कंट्री है और पकिस्तान भी इसलामिक कंट्री है हमारे साथ इस तरीके से क्यों नहीं कोई आफर हमें दी जाती क्यों नहीं डील की जाती इरान भारत को ओफर कर रहा है तो पाकिस्तानी की जले ना यह केसे हो सकता है तो पत्रकार साब ने उठाया अपना केमरा और चले गए पब्लिक के बीच में ये जानने की कोशिश की कि इरान एक इसलामी मुलके और हिंदुस्तान में मुस्लमानों पर अत्याचार हो रहे हैं तो चलते हैं पाकिसार यानि कि आफ़र की है पर पाकिस्तान के साथ क्यों Otherwise हूं है कि अब जो नजदी के साथ में भीया इस रिए झ्रव पक्यामत में भी बाद हूं क्यामत की निशाना अगर यह किसी वाइद नंबर पता ओ तो बाजब बता देना हद करते हैं बाइसाब ये पाकिस्टानी भी हद करते हैं इनका कोई जबाब नी बई बहिए कोई जबाब ये बिल्कुल एक ये भी निशानी है जो हमारे हुकुमरार है जो पहले थे जो अब है इन'े समझी नी आरी कि मुल्कों चलाना कैसे है इनको पता हिनी चार रहा कि जो हिंदू है हमारे दुष्मन है हमारे दोस नहीं है हिंदू दुष्मन है पाकिस्तानी думаю अपने वहाँ पे मुलक बना लिया है हिंदू ने तो जमी ने दी भाई तुमको जहींры लेकिन उसके बाव्जू Да अगर हम सोङ़िया की बात करें से ले लो वैसे ही तो मैं कैसे ले लूँगा मैं तो नहीं ले सकता अगर लूँगा तो फिर तो मैं तो जुरमदार हूँ किस बात के लिए दिया जा रहा है किस बात लेगी ये मुझे पैसे दे रहे हूँ कॉश इन से बात लीघे ये है इनको पत्ता ही नहीं चेल रहा है कहीं करक्या रहे हैं ल्लह में इस दूरा कि यह जो लोग जय suisसे हैं नहुआ यह अप्ने जो जो मारा सुद्य इर्भ मुलक है हमारा वह Hayoi है इन से रहान रहात है इसे इन से फैदे लें इनसे निको फायदा दे सकते हो तुम बस दुनिया से फायदा लेसकते हो सकते हो जो मदो कोमत में दो वग्ति की रोटी भीerme चीन लिए आटे की बर्टी कीमत उने अवाम मुझसे नवाला चीन दिया अगर ऐसी गलियों में दूद और दई की दुकानों को भी लूटा जा रहा हूं लेकिन लूट मार चीना च्छिप्टी शुरू हो गई है और आप अगर यही हालात रहे तो सुनेंगे के क्रियाना की दुकान को लूट लिया बिकरी को लूट लिया इनसे कैसे फाइदे लें यही तो मेरा क्वेस्टन है उपको और गलत बोली नी सकता क्यूंकि अगर इसने गलत बोल दिया तो इसके बाप राशन बानी बंद कर देगा और टीन टपड़ उठाके घर के बार फेक देगा तो बाही की तो मजबूरी है बाप बाप होता है आज इस टॉपिक पे वीडियो रिकार्ट कर रहा हूँ वो ये है कि एरान ने इंडिया को आफर की है कि आप जों से हमारे साथ गैस फील्ड पे आके काम करें 30% शेयर लें मेरा क्वेस्टन ये है कि क्यों एरान या दूसरे इसलामी कंट्री है इंडिया के साथ काम करने में डील करने में ज्यादा इंठरस्टीन है ऐस कमपेर टू पाकिस्तान अगर ये राνοी ने काया कि हमारे साथ इंडिया कर लिया फेक नहीं हो जाए मुझे नहीं लगता कि ऐसी कुछीज हो के एरान पाकिस्टन को छोड़ के इंडिया गैर मजब लोगों के साथ जाके प्रेफरेंस ते ऐसा कुछ भी मामला नहीं लगता बिल्कल सही है मेरे बाई बिल्कल सही है यही तो जहालत चाही है हमको क्योंकि पाकिस्तानी अब किसी काम के तो रही नहीं गए किसी के भी और तुम्हारी बाते सुन सुन के जो लुप्त मिलता है उसका सुएगी अलगे बहुत किस भी हाफ पर यह कह सकते हैं कि यह फेक न्यूज है ठीक है आपको नहीं मालेक है यहलों की तादाद हर जगा आपकें दो रहा हुआ हर अगर इंडिया को दे तो इनके साथ समझ में भी आती है कि कह करता स recreation करे अब करेंगें कि इंडिया के साथ किसे काम कर सकता है इस चीज़ के तो मैं 100% क्रेंटी देता हूँ देखो याद रखो हमेशा भीकारी कॉंपलेक्स में होता है बहुँ है भी हम कहते हैं इंडिया इसलामी कंट्री का दुश्मन है इसलाम का दुश्मन है मुसल्मानों का दुश्मन है तो सबी जब इमरान खान उनके साथ कुछ करना चाहता था तो सबी ये कहते हैं कि यहुदी एजेंट है उनके साथ मिला हुआ है इंडिया के साथ मिला हुआ है अभी आप रिसेंटली देख लें शबाश श्रीफ की आडियो लीक हुई है जिसकी वज़ा से वो उसमें साफ कर रहा है तो यह पावर प्लांट वो उनकी तरफ से मिला रहा है तो जारी बात यह गलत चीज है हमारी पाकिस्तानी अवाम को समझना चाहिए को जो हमारे हक में बेतर है क्योंकि इंडिया जो हमारे साथ कभी फियर नहीं चल सकता बस बस यहीं सुनना था मेरे भाई बस यहीं सुनना था मेरे को 95% पाकिस्तानी यहीं सोचता कितने भी शांती के मौबत के आप कबुतर उड़ा लोगे यह पाकिस्तानी उनकी गर्दन को मोड़ देंगा है एक वीडियो की वीडियो आपने पूरा देख लिया वीडियो देखने के बाद में अगर जिन लोगों को लगता है कि अब भी जाहिल ना बोलू इन पाकिस्तानियों को तो भी आज कमेंट करके बता देना मेरे को तो मैं जाहिल बोल लाइन को बंद कर दूँगा और आज कल आप वीडि़ो को शेर नहीं करते हो एक शेर कर दिया करूँ भई नहीं भी कर दिया करूँ इतना सा कर दिया करूँ ज्यादा कुछ मत करो ठीक है आप लोग अपना कहाल रखिए आपके लिए पार्ग में डिसले ट्रेट वोडियो लादा रहे तक जै हिंज बंदे मातरम जै शिर्राम जै शिर्राम जै शिर्राम